Capital smart city में प्लॉट की सिलेक्शन करते वक्त ये Common Mistakes बिल्कुल मत करें, क्योंकि प्रीवियसली मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक ये मैंने मिस्टेक्स मेंबर्स में देखी हैं। तो इस वीडियो में मैं उन मिस्टेक्स का जिक्र करूंगा जो मेम्बरान ने पहले की हुई हैं और उन मिस्टेक्स का उनको बाद में हर्जाना भरना पड़ा है। तो ट्राई करें कि इस वीडियो को पहले देख लें प्लॉट की सिलेक्शन से पहले, ताकि आपको इसका मैक्सिमम बेनिफिट पास हो सके। फर्स्ट ऑफ ऑल, जब भी प्लॉट की सिलेक्शन स्टार्ट करें, मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी जिसमें मैंने बात की थी कि प्लॉट कैटेगरी plots पे जाएं, corner, park face, main road, क्योंकि वो टोटल इन्वेंट्री का टेन परसेंट बनते हैं। मैंने एग्जांपल के तौर पे समझाया था, एक गली में लेट से जी चालीस प्लॉट हैं, उनमें दो इस एंड पे कॉर्नर हैं, दो इस एंड पे कॉर्नर हैं, तो टोटल आपके प्लॉट बन गए दो, मुराद है कि बीस प्लॉट सामने, बीस प्लॉट इधर, तो दो इस एंड पे कॉर्नर, दो इस एंड पे कॉर्नर, तो हार्डली आपका टेन परसेंट एरिया होता है जो आपका कैटेगरी प्लॉट यानी कॉर्नर में होता है, बाकी आपका नाइन्टी परसेंट जनरल एरिया होता है। तो वो तो आपकी बात खत्म होगी। बट वो कॉर्नर प्लॉट का कब्रिस्तान के सामने भी हो सकता है, क्या कॉर्नर प्लॉट कमर्शियल के सामने भी हो सकता है, क्या कॉर्नर प्लॉट मस्जिद के सामने भी हो सकता है, क्या कॉर्नर प्लॉट किसी ऐसे स्कूल के सामने भी हो सकता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा बिल्कुल नहीं, ऐसी जगह पर कॉर्नर बिल्कुल मत खरीदें, जितना मर्जी अच्छा प्लॉट हो। अब सबसे पहले आपने जो पॉइंट लोकेशन वाइज देखना है, सबसे पहले देखना है एक्सेस, कि आप जो प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं उस प्रॉपर्टी की एक्सेस कितनी आसान है। अब प्रॉपर्टी एक्सेस में आगे मैं ओवरसीज़ वेस्ट को देखूँ, मैं बाद में आता हूँ उस पर। एक्सेस को देखूं तो सबसे पहला पॉइंट वो है कि आपने जब मेन रोड से उतर के, यानी Capital Smart City का इंटरचेंज, फिर मेन रोड, फिर आपने प्रॉपर्टी तक जाना है अगर, तो आपको कितना आसानी से जा सकते हैं, कितने कम टाइम में जा सकते हैं। तो एक्सेस आपका पहला पॉइंट है कि एक्सेस को आपने इग्नोर नहीं करना। जितनी अच्छी एक्सेस होगी प्लॉट की, उसकी मार्केट वैल्यू बाकी plots की निस्बत हमेशा पाँच सात लाख दस लाख ऊपर ही रहेगी, उसमें कभी कमी नहीं आएगी। अब दूसरा पॉइंट जो आपने देखना है स्पेसिफिकली ओवरसीज़ वेस्ट को मद्देनजर रखते हुए, कि ओवरसीज़ वेस्ट में मेरे नज़दीक मैंने मैप को जो देखा है उसमें मैं तीन पॉइंट कहता हूँ। पहला इंटरचेंज, दूसरा मिडल और तीसरा आपका आता है खैरी मुरत रेंज के पास। अब तीनों पॉइंट्स में से कहाँ सिलेक्शन करनी चाहिए? देखें दो पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे सिलेक्शन आप करते हैं तो आपको बेनिफिट पास होगा, और तीसरे पॉइंट में मेरा नहीं ख्याल किसी को सिलेक्शन करनी चाहिए या वहाँ पे प्लॉट की सिलेक्शन रिकमेंडेबल है। वो जगह कौन सी है? फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपने अगर देखना है प्लॉट की सिलेक्शन तो पहले आप देखें इंटरचेंज के नज़दीक तरीन आपका प्लॉट अगर मिलता है आपको तो वो सबसे बेस्ट है। कीपिंग इन माइंड अगर आपने कंस्ट्रक्शन भी करनी है, आपने घर भी बनाना है और आपने रिहाइश भी रखनी है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है। अगर आपको शोर शराबे या रश से इशू नहीं है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है, but selling point of view से वो प्लॉट आपका गोल्डन टिकट होगा कि आप इतना आसानी से बिकता है वो प्लॉट कि आपकी इमेजिन नहीं कर सकते, बहुत आसानी से बिकता है। मतलब लाइक टिकट्स, आप कहते हैं कि प्लॉट जैसे सेल पे लगाते हैं विद इन फ्यू मिनट्स वो बिक जाता है, विद इन फ्यू आवर्स बिक जाता है वो प्लॉट। तो ऐसा प्लॉट लोकेशन एतबार से सबसे प्रेफरेबल होता है इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। सेकंड मैं सिलेक्शन के लिए जाऊँ, अगर मुझे घर बनाना है तो मैं घर बनाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं पर्सनली जो प्लॉट सेलेक्ट करूँगा, मैं सेलेक्ट करूँगा एंड पे जाके, यानी कि वो वाला एरिया जो खैरी मुरत रेंज के बिल्कुल साथ आता होगा। ओवरसीज़ वेस्ट के आप इंटरचेंज सेंटर हुए, आप अंदर गए, आप अंदर से आकर राइट साइड में मुड़ गए, जहां से आपको ओवरसीज़ वेस्ट की प्रॉपर एक्सेस मिलती है और आपको बैक साइड से खैरी मुरत रेंज का व्यू मिलता है। अब खैरी मुरत रेंज मेरे लिए इतनी क्यों फेवरेट है या इतना मैं क्यों उसको हाईलाइट कर रहा हूँ, मैं अपने लिए सिलेक्शन करूँ तो वहाँ पर क्यों करूँगा, क्योंकि खैरी मुरत रेंज के पास मुझे कोई ट्रैफिक नहीं मिलेगी, मुझे कोई रश नहीं मिलेगा और मुझे जो व्यू मिलेगा वो व्यू वो होगा जो इस्लामाबाद पिंडी में डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ की प्रॉपर्टीज़ का व्यू है, जैसा कि ई सेवन है, एफ सेवन है, ई सिक्स है, एफ सिक्स है, ये जो एरियाज़ बनते हैं ना इस्लामाबाद के, या आप एरिया में लेट से आप दिन के वक्त आप जून जुलाई की पीक गर्मी में भी ना यहाँ पे गाड़ी लेके जाएँ तो you feel like you are living in heaven, क्योंकि उन एरिया से जो आपको मार्गला का व्यू बनता है, जो ग्रीनरी 360 डिग्री में आपको मिलती है, मेरा ख्याल है कि वो पाकिस्तान में जो लोग कहते हैं ना कि इस्लामाबाद में जो आके एक दफ़ा रहता है वो वापस नहीं जाता, वो इसीलिए कहते हैं कि उन लोगों ने E seven, E six, F six देख लिया होता है। इस्लामाबाद बहुत खूबसूरत बनता है अगर आप वहाँ से जाओ उस एरिया को जाकर विजिट करें ना, इसलिए सबसे एक्सपेंसिव पाकिस्तान की प्रॉपर्टीज़ वहीं पर आती हैं। तो सेम यही बेनिफिट आपको उधर मार्गला उस खैरी मरोत रेंज के साथ मिलेगा कि आपको पहाड़ों के साथ सराउंडेड है, आपको इंटरचेंज की एक्सेस है, हार्डली दो मिनट तीन मिनट बाद आप इंटरचेंज पहुंच जाते हैं। तो उस पॉइंट पे लोकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, लिविंग के एतबार से मैं सबसे पहले प्लॉट की सिलेक्शन पे जाऊंगा। थर्ड पॉइंट इज़ कि आपकी बेसिक amenities. अब जब प्लॉट खरीदे ना, अब मैंने बात की थी वीडियो के स्टार्ट में कि मस्जिद के सामने, पार्क के सामने और दोनों में डिफरेंस है। देखिए मस्जिद है अल्लाह का घर, मैंने पाँच वक्त नमाज़ पढ़नी है बीइंग अ मुस्लिम, तो मेरे लिए मस्जिद के सामने प्रेफरेबल होगा? नो, क्योंकि मस्जिद के सामने अगर आपका प्लॉट होगा तो आपका पूरा दिन, दिन में पाँच वक्त ही सही आपके प्लॉट के सामने, घर के सामने रश होगा। स्कूल के सामने प्लॉट होगा, इवन तो मेरे बच्चे पैदल स्कूल जा सकते हैं, no car needed, no bus needed, लेकिन कल को मुझे इसका बेनिफिट नहीं होगा, नुकसान होगा, क्योंकि रश वाले एरिया की वजह से मैं वहाँ पे इरिटेट होऊंगा। नंबर थ्री, आपका कब्रिस्तान facing plot, graveyard facing plot हो गया, मस्जिद, स्कूल, कमर्शियल, ग्रेवयार्ड, ये चार चीज़ें आपने स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी है कि इनके सामने आपकी प्रॉपर्टी ना हो। हाँ, इनसे वॉकिंग डिस्टेंस पे ज़रूर हो। फॉर एग्जांपल मैं अपने लिए सिलेक्ट करूँ तो मैं कैसा Plot Selection करूँगा? मैं ऐसा Plot Selection करूँगा जो मस्जिद से एक गली के फासले पे हो, जो कमर्शियल मार्केट से एक गली के फासले पे हो, या एक गली से मुराद ये है एटलीस्ट सौ मीटर के फासले पे मिनिमम होना चाहिए प्लॉट, इतना मैं कम से कम स्पेस रखूँगा। सेकंड पॉइंट कि स्कूल के सामने ना, स्कूल से सौ मीटर के फासले पे हो। ये amenities नियर बाय हों तो वैल्यू उतनी ही ज़्यादा होती है, ये चीज़ें फेसिंग हो तो उतनी वैल्यू कम होती है। कि अगर आपका कमर्शियल के सामने प्लॉट है, मैं एग्जांपल समझाने के लिए कह रहा हूँ, अगर आपका एक बिल्डिंग के सामने प्लॉट है, कमर्शियल के सामने आप घर बनाते हैं, आप उस घर की क्या वैल्यू है, उस प्लॉट की क्या वैल्यू है। अगर सामने प्लाजा बना हुआ है और प्लाजे के छठे, सातवें, आठवें, दसवें, बारहवें फ्लोर पे एक लड़का बैठ के मेरे घर में डायरेक्ट देख सकता है, मेरी प्राइवेसी नहीं है, मेरे घर के सामने हर वक्त गाड़ियाँ खड़ी रहती है, हर वक्त वो टैं टैं बजती रहती है, तो मुझे इसका क्या बेनिफिट हुआ? मुझे तो नुकसान हुआ। तो मैं ये चाहूँगा कि मैं प्रॉपर्टी जब सिलेक्ट करूँ तो मैं ऐसी जगह पर सिलेक्ट करूँ कि जो नंबर वन एक्सेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आसान हो, मैंने पहले पॉइंट में एक्सप्लेन कर दिया है। और ओवरसीज़ वेस्ट को अगर मद्देनजर रखूँ, दो जगह हैं, या इंटरचेंज के पास या खैरी मरोत रेंज के पास। अब चंद लोग होते हैं वो मस्जिद के सामने प्लॉट कहते हैं, अरे मस्जिद के सामने प्लॉट हो अच्छी है। हाँ ठीक है, मस्जिद अल्लाह का घर है, प्लॉट से घर से वॉकिंग डिस्टेंस पे ज़रूर होना चाहिए, but masjid facing I won't recommend that. School से वॉकिंग डिस्टेंस ज़रूर होना चाहिए, school facing I won't recommend that. लेकिन अगर देखें commercial facing, school facing and मस्जिद फेसिंग, ये तीन ऑप्शन तो नॉर्मल ऑप्शन देखें। अगर आपको प्लॉट किसी ग्रेवयार्ड फेसिंग मिल जाता है और आप फिर रात को कहते हैं यार मुझे सरसराहट फील होती है, हल्की फुल्की आवाज़ें आती हैं, तो इस तरह की जब बातें आपको फील हों तो उससे बाद में फिर एतराज़ मत कीजिएगा, क्योंकि प्लॉट के सिलेक्शन का आपके पास यही मौका है। तो कल आपके पास मेक और ब्रेक पॉइंट होगा, या प्लॉट को बेच लें या प्लॉट को रख लें। बेचने जाएंगे मार्केट में प्लॉट बिकेगा नहीं, nobody would prefer to buy a plot जो ऐसी जगह पे हो जो ग्रेवयार्ड फेसिंग हो, मस्जिद के सामने हो, स्कूल के सामने हो या कमर्शियल के सामने हो, no one prefers that. Personally मैं जितने क्लाइंट से मिला हूँ अभी तक वो लोग नहीं प्रेफर करते।
आमतौर पर लोग प्रेफर करते हैं जहाँ पे उनकी प्राइवेसी ना डिस्टर्ब हो रही हो, जहाँ पे उनको एक हेल्दी लाइफस्टाइल मिल रहा हो, जहाँ पे उनको एक 360 डिग्री में अच्छा व्यू मिल रहा हो, लोग वो प्रेफर करते हैं। और ये जो चीज़ें हैं सारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन द लॉन्ग रन। जब आपने प्लॉट की सिलेक्शन करनी है, इस प्लॉट की सिलेक्शन नहीं है, आपके प्लॉट जो इन्वेस्टमेंट है उसको या तो डबल करना है, डबल और नथिंग, ये सीन समझ लें कि आप ऐसे होने वाला है, क्योंकि वक्त के साथ साथ आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू उसकी लोकेशन बेस्ड ही होंगी। On that note do consider subscribing this channel, क्योंकि हम आने वाले दिनों में मैप पे गूगल अर्थ लोकेशन के साथ प्रॉपर वीडियोस बनाएंगे कि किस सेक्टर की कौन सी लोकेशंस अच्छी हैं, कौन सी लोकेशंस अच्छी नहीं हैं, तो आपको काफ़ी हद तक हेल्प मिल सकेगी लोकेशन की सिलेक्शन के वक्त। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।